है, रिकॉर्डिंग में कुछ नहीं होता, वीडियो रखी रह जाएगी आपके पास, बस डाउनलोड तो कर सकते हो लेकिन उसके देखने के लिए वक्त नहीं मिल पाएगा आपको। क्वेश्चन पढ़े, नेट प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे। कहता है रोडेक्स, ध्यान दीजिएगा, रोडेक्स कंपनी इज कंसिडरिंग, एक रोडेक्स कंपनी है, उसने एक प्लांट एंड मशीनरी कंसिडरिंग किया, investment made that products X के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहता है और इस इन प्रोडक्ट एक्स के लिए मशीन का कॉस्ट है, यानी सर हम जो भी प्रोडक्ट की बात कर रहे हैं उसके लिए मशीनरी लगेगा पाँच लाख का। द फर्स्ट ईयर आपको प्रोडक्ट दस हजार यूनिट बना के देगा। फर्स्ट ईयर प्रोडक्ट कितने यूनिट बना के देगा? दस हजार यूनिट पहले साल। Will be produced and the price will be twenty per unit. The volume expected to be increase by twenty percent. हमारा लगता है कि सर इसका ना पहले जो दस हजार यूनिट था वो बढ़ सकता परसेंट, पहले दस था, नया जो होने वाला है बीस परसेंट इंक्रीज करके बारह हो सकता है। And price of product by, और प्राइस भी बढ़ गया, यानी पहले साल का तो दे दिया, और expected to increase the material use to manufacture the product becoming more expensive. क्योंकि ऐसा इसलिए हो पा रहा है क्योंकि जो हम मटेरियल यूज कर रहे थे ना वो ज़्यादा महंगा हो गया। तो सर महंगा जब मटेरियल लाओगे तो प्राइस तो बढ़ेगा। इसने यहाँ पे यूनिट भी बढ़ा दिया। The cost of production therefore expected to the increase by पंद्रह परसेंट, और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हमारा कितना बढ़ गया? पंद्रह परसेंट से। अब देख रहे हो सेलिंग प्राइस भी बढ़ा, प्रोडक्शन का कॉस्ट भी बढ़ा और यूनिट भी बढ़ा। The production cost first year will be दस रुपये पर यूनिट। पहले साल तो दस रुपये रहेगा, उसके बाद इंक्रीज पंद्रह परसेंट से हो जाएगा, तो आप समझ सकते हो अगले साल क्या रेट रहने वाला है। समझ रहे हो बात आप? The production cost of first year will be ten. The company use straight line method depreciation machinery के ऊपर for tax purpose. There will be salvage value of the fifth year. कहता है नो साल्वेज वैल्यू, यानी सर इसका कोई भी स्क्रैप वैल्यू नहीं होगा। यहां पे सेल्वेज वैल्यू जो है आपका बिल्कुल जीरो रहेगा क्योंकि नो सेल्वेज वैल्यू कह दिया इसने। और fifth year life of the machine and tax rate fifty percent, टैक्स रेट क्या है हमारा? 50। And the discount rate, sir discount rate का मतलब समझिएगा क्या होता है, जो कैलकुलेटर पे रेट निकालते थे ना फ्यूचर वैल्यू का, उसे बोलते हैं सर डिस्काउंट रेट। अभी तो क्वेश्चन पूरा पढ़ा भी नहीं, बच्चे कह रहे हैं क्वेश्चन दोबारा समझा दीजिए, क्वेश्चन पढ़े तभी तो दोबारा समझाएँगे ना। आगे कहता है शुड मशीन बॉट, हमें मशीन खरीदे या नहीं खरीदना। मैं दोबारा समझाऊँगा, क्वेश्चन लेंदी है, टिपिकल है, एक बार हम फिर से समझेंगे फिर करेंगे। जब तक पूरा क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा आंसर करने का कोई फायदा नहीं है। कहता है सर हमने एक मशीनरी बाय किया है, रफली बता रहा हूं, जिसकी कीमत हमें पड़ी है 5 लाख की। इस मशीनरी को बाय करने के बाद हम 5 साल तक कुछ ना कुछ बनाएँगे, इससे एक यूनिट एक्स बनाने वाले हैं हम। पहले साल में हमने इस मशीन को चलाया और इससे हम 10,000 यूनिट बना पाए, और इसको बनाने में हमारा सेलिंग प्राइस जो था यूनिट का वो था हमारा कितने का सर, 20 रुपए का बेच दिया करते थे। और वेरिएबल कॉस्ट या आप कह सकते हो production cost, production cost sir यहाँ पे कितने का आ रहा था, 10 का आ रहा था। लेकिन समय के साथ साथ बहुत कुछ बदल गया। नेक्स्ट ईयर से क्या हुआ, हमने अपना प्रोडक्शन बढ़ाया और प्रोडक्शन 20% से बढ़ाया, यानी नेक्स्ट ईयर के अंदर हमारा सेल 12,000 हो गया। साथ के साथ हमने सेलिंग प्राइस भी बढ़ा दिया। सर सेलिंग प्राइस 20 था, अब बीस, दस परसेंट बढ़ाओगे तो कितना हो जाएगा, 22 का हो गया सर। इसके बाद सेलिंग प्राइस के बाद वेरिएबल कॉस्ट में भी इंक्रीमेंट लगा तो ये 11.5 हो जाएगा, 15% लगा है सर। कुछ बच्चों को समझ में नहीं आएगा 22 कैसे है, तो मैं बोल दूं कि 20 रुपए का 10% निकाल लिया हमने तो 2 रुपए आया, पहले 10 का था, अब 20 का था, अब 2 और बढ़ गए तो 22 का न्यू हो गया। कौन कौन से ईयर के लिए होगा, second, third, fourth and fifth, इतने सालों के लिए। पहले साल का सर ये 11.5 कैसे आया, पहले 10 रुपए था, 10 का मैंने 15% बढ़ा दिया ये, तो ये जोड़ के ये आ गया। अब यानी 5 सालों का, और टैक्स रेट कितना दे रखा है 50%, यानी वेरी सिंपल 5 सालों का इनफ्लो तो पता चल रहा है, चल रहा है नहीं चल रहा, सेल्स पता है, वेरिएबल कॉस्ट पता है, टैक्स पता है, सारी चीजें पता है, तो 5 सालों का इनफ्लो पता चल जाएगा और हमें आउटफ्लो भी पता है। अगर नेट प्रेजेंट वैल्यू इसका रहा पॉजिटिव, अगर नेट प्रेजेंट वैल्यू क्या रहा, तब तो मशीनरी शुड बी बाय, अगर रहा नेगेटिव तो रिजेक्टेड। ये पूछ रहा है शुड मशीनरी बॉट और नॉट, कहीं भी क्वेश्चन में नहीं कहा कि प्रेजेंट वैल्यू निकालो।
कहीं भी नहीं कह रहा क्वेश्चन में। तो सर मशीनरी को खरीदे या ना खरीदे ये फैसला होगा प्रेजेंट वैल्यू पे, जब कुछ ना बोला जाए तो। तो हमें इसका प्रेजेंट वैल्यू निकालना पड़ेगा। एक बार आप भी क्वेश्चन को पढ़िए, मैंने रफली समझा दिया, किसी को दिक्कत है तो बताइए, क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़िए आप। सॉल्यूशन पे चलें क्या? समझ में आ गया सभी को क्वेश्चन क्या है? चलिए सर सॉल्यूशन पे चलते हैं। हमें सबसे पहले हम इस मशीनरी को खरीदें या नहीं खरीदें, अगर हमें निकालना पड़ेगा एनपीवी, और एनपीवी कहता है सर कैश इनफ्लो माइनस में कैश आउटफ्लो, और कैश इनफ्लो भी कौन से वाला सर? प्रेजेंट वैल्यू वाला, क्योंकि आउटफ्लो तो आज का है और इनफ्लो पांच सालों में आएगा, तो उसको कन्वर्ट कर देंगे आज के डेट पे, जैसे हमने पहले सीखा था। सबसे पहले हमें इनफ्लो निकालना पड़ेगा। तो सिनेरियो यहाँ पे ये बन रहा है, दो सालों का एक पहले साल का इनफ्लो कुछ और है। कैसे? मैं पहले फर्स्ट ईयर की बात कर रहा हूं सर। फर्स्ट ईयर में क्या होगा? सेल्स। सर फर्स्ट ईयर के अंदर सेल्स कितने का है? दस हजार यूनिट है, बीस रुपए का है सर। माइनस में कर देंगे कॉस्ट, दस हजार यूनिट है और क्वेश्चन ने खुद का है फर्स्ट ईयर में दस, ये आ गया प्रॉफिट, पीबीटी कह लो आप, एक लाख। अब इसमें क्या माइनस करेंगे? अरे नहीं, प्रॉफिट से पहले तो डेप भी होगा माइनस, पहले डेप भी करेंगे माइनस।
माइनस क्या कर दें? डेप्रीशिएशन। सर डेप्रीशिएशन क्वेश्चन ने कहा एसएलएम है। एसएलएम का फॉर्मूला क्या होता है sir? Depreciation is equal to क्या करते हैं? कॉस्ट माइनस स्क्रैप अगर है तो divided by useful life. Sir cost पाँच लाख है, स्क्रैप ज़ीरो है और फाइव, तो कितना आ गया डेप? एक लाख ये हर साल एसएलएम के हिसाब से। तो सर यहाँ माइनस कर देते हैं डेप, प्रॉफिट क्या आ गया? पहले साल का ज़ीरो, तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। प्रॉफिट और कैश फ्लो दोनों अलग चीज़ होती है। अब इस पे से माइनस क्या कर देंगे? टैक्स। तो सर ज़ीरो पे टैक्स तो कुछ माइनस नहीं होगा, अगेन क्या आ गया? वापस से एड बैक क्या करेंगे? प्लस कर देंगे हम यहाँ पे क्या, इसको थोड़ा ऊपर ले जाते हैं, चलो प्लस करते हैं sir dep, and dep is, तो कैश इनफ्लो जो आ गया ना एक लाख पहले साल का इनफ्लो आया। पहले फर्स्ट ईयर अगर आपको समझ में आ गया, सेकंड में कुछ रखा ही नहीं है, सेकंड तो अपने आप ही समझ में आ जाएगा। फर्स्ट ईयर समझ में आया? किसी को डाउट है तो बता दीजिए, फर्स्ट ईयर में एक लाख रुपए का इनफ्लो मैंने निकाल लिया है। किसी को डाउट है बताइए। हाँ ना में भाई लाइव क्लास वाले बच्चे जवाब दीजिए आप। पहले साल में नो प्रॉब्लम, ठीक है। अब दूसरे साल का भी ऐसे निकाल सकते हैं, चलिए सेकंड ईयर का यहां निकाल लेते हैं। सर सेकंड ईयर का, सेकंड ईयर में देखा जाए तो सेल्स क्या होगा, मैं भी रफली कर रहा हूं इसको, फॉर्मेट वाइज भी कर दूंगा। सर सेल्स सेकंड ईयर में हमारा दस परसेंट बढ़ चुका है, यानी सर अगर सेल्स की आप बात करते हो तो सेल्स जो होगा सेकंड ईयर में, उसके बाद वाले ईयर में मैंने बताया था रफली, तो सर बारह हजार का यूनिट रहेगा और बाईस रुपए के हिसाब से बिका जाएगा। तो कितने हो गए?
बताइए। 264 का सर सेल्स आएगा और ये कॉस्ट 11.5 से 12 को। देखो जो समझ में नहीं आ रहा सर क्यों हो रहा है पूछ जरूर लेना। 138 और माइनस कर देंगे डेप, डेप तो सर एक लाख रहेगा, कितने बच गए प्रॉफिट? 26 बचा। इस पे टैक्स कहता है माइनस कर दो 50%, कितने सर? 13,000 बचा कितने? और फाइनली बाद में ऐड कर दो तो आ गया एक लाख, एक लाख तेरह हजार। समझ में आया? एक लाख। लेकिन कुछ बच्चों का कहना है सर एग्जाम में भी यही फॉर्मेट, एग्जाम के फॉर्मेट से भी मैं कर दूंगा, ये तो मैंने समझाया है अभी आपको, करना यही है, बस इसको एक टेबुलर फॉर्म में मैं फिट कर दूंगा, ठीक है। तो डेप्रीशिएशन आ गया एक तेरह। अब ये कौन सा दूसरे साल का, तीसरे साल भी कहानी ऐसी रहेगी या बदल जाएगी? यही रहेगी तीसरे साल, क्योंकि तीसरे साल भी यूनिट इतने ही बिकने हैं, तीसरे साल का भी कॉस्ट इतना ही है, तीसरे साल का भी डेप इतना ही है, चौथे साल भी ये रहेगा, पांचवें साल भी, यानी आने वाले चार सालों तक यही रहेगा। तो मैं इसे चार बार करने का कोई फायदा नहीं है, हमें पता चल गया सर चार सालों तक यही रहने वाला है। सर हम कैसे करेंगे इसको सॉल्व, टेबुलर फॉर्म में बता देता हूं, क्योंकि फॉर्मेट बताना जरूरी है। कुछ ऐसा कर लेते हैं, ऐसा कोई स्पेसिफिक नहीं, आप जैसे मैंने किया है ना, अगर आप ऐसे एग्जाम में करके आते हो ना तो आपको मार्क्स तब भी पूरे मिलने हैं, क्योंकि financial management का कोई फॉर्मेट नहीं है। दो कॉलम बना लेते हैं। और ऊपर लिख लेते हैं, हम निकाल रहे हैं इनफ्लो ये फर्स्ट ईयर का ले लेंगे और आपको पता है सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ सबका सेम रहेगा, तो second to five year common रहने वाला है। सर यहाँ पे सबसे पहले सेल्स की बात करते हैं। पहले साल का सेल्स होगा सर दस हजार इंटू में ट्वेंटी यानी दो लाख। सर दूसरे साल का जो सेल्स होगा ना सेकंड ईयर से जो चालू होगा वो होगा बारह हजार इंटू में बाईस, कितने हो गए दो लाख। माइनस कर देते हैं सर कॉस्ट। सर पहले साल का कॉस्ट होगा दस हजार और दस रुपए का एक यूनिट था हमारे लिए कॉस्ट, तो एक लाख। और उसके बाद होगा हमारा दस हजार इंटू में दस नहीं होगा बारह, बारह हजार इंटू में इलेवन पॉइंट, तो कितने आ गए थे ये वन थर्टी एट। माइनस कर देंगे सर डेप्रीशिएशन एक लाख एक लाख, माइनस करने के बाद रिजल्ट इज प्रॉफिट, ये आ गया जीरो और ये आ गया छब्बीस हजार। माइनस कर देंगे टैक्स, तो ये आ गया जीरो, ये आ गया तेरह हजार, फिफ्टी परसेंट। मुझे डिजिट पिछला पूरा सारा याद है, तो जीरो और ये तेरह हजार, ये आ गया P A T profit after tax, plus कर देंगे हम डेप्रीशिएशन जो एक लाख होगा और एक लाख। Now result is एक लाख रुपए यहाँ इनफ्लो और एक लाख तेरह हजार इनफ्लो। ये कितने सालों तक रहेगा सर? पांच सालों तक, चार साल तक, और ये एक साल तक। पहले इनफ्लो समझ में आ गया। अब हमें इनफ्लो का निकालना पड़ेगा प्रेजेंट वैल्यू, इनफ्लो का निकालना पड़ेगा प्रेजेंट वैल्यू। फिफ्टी परसेंट कह रहे हैं एक्सप्लेन, फिफ्टी परसेंट भाई टैक्स का है। ये पचास परसेंट जो लिया है ना मैंने सर, ये पचास परसेंट जो लिया है ये पचास परसेंट टैक्स है, ये क्वेश्चन में गिवन है। आप देखिए क्वेश्चन में ये रहा गिवन पचास परसेंट, ठीक है, तो टैक्स उसी का लगेगा पचास परसेंट। भाई क्वेश्चन के बीच में हैंड रेज का किसी का आंसर नहीं लूंगा मैं।
आप टाइप कर दीजिए, क्योंकि बीच में लूँगा फिर एक और हैंड रेज आएगा, फिर एक और आएगा, तो फिर क्लास थोड़ा सा क्या होगा, क्वेश्चन होगा नहीं। मैं क्वेश्चन करवा के फिर डेफिनेटली लूँगा। आप क्वेरी कर दीजिए एक बार चैट में। हमें निकालना है प्रेजेंट वैल्यू, तो प्रेजेंट वैल्यू के लिए हमें जैसे लास्ट क्लास के अंदर सीखा था वही तो करेंगे। सबसे पहले हम लिखेंगे ईयर, सबसे पहले हम लिखेंगे ईयर, और ईयर आपका स्टार्ट हो रहा है एक से, तो फर्स्ट ईयर के अंदर आपका कैश इनफ्लो, सीआई का मतलब मैंने लिख दिया कैश इनफ्लो, ठीक है, सीआई का मतलब कैश इनफ्लो। तो पहले साल का कैश इनफ्लो सर एक लाख, सर दूसरे साल का कैश इनफ्लो होगा एक लाख, सेम तीसरे साल का इनफ्लो और चौथे साल का इनफ्लो और सर पांचवें साल का भी इनफ्लो। अब रेट दे रखा है हमें, डिस्काउंट रेट जो है कितने परसेंट था सर डिस्काउंट रेट? बीस परसेंट। तो बीस परसेंट का फैक्टर निकालना पड़ेगा। तो बीस परसेंट का निकालने के लिए क्या करेंगे, वन डिवाइडेड बाय वन प्लस में zero point two, one divided by one point two, तो zero point eight three three, zero point six nine four है। मैं तीन डिजिट ही लूँगा, ठीक है ना, राउंड फिगर भी नहीं कर रहा। Zero point four eight, zero point, sir अब मल्टीप्लाई करना होगा। यहाँ पे एक शॉर्टकट भी कुछ बच्चे दिमाग लगा सकते हैं, वैसे अभी नहीं, अगले क्वेश्चन में करेंगे कि चार सालों का हम जीटी करके कर सकते थे, बुराई नहीं है उसमें कोई भी। इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो परसेंट वैल्यू आ जाएगा तिरासी हजार, इसका क्या आता है सेवन एट पैंसठ हजार चौवन चार सौ, नहीं चौवन हजार चार सौ Forty five three one three. अब एक बात ध्यान रखिए, कुछ बच्चे हो सकते हैं कि बुक में से भी देख के बता रहे हो, तो बुक के आंसर और इसमें डिफर होगा। मैं तीन डिजिट ले रहा हूँ बुक में, तो मैं पूरा करके चलता हूँ, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। अब चलिए इनका टोटल करेंगे, प्रेजेंट वैल्यू आ जाएगा कितने, तीन छब्बीस। सर प्रेजेंट वैल्यू है इसका तीन लाख छब्बीस हजार आठ सौ। हालाँकि वैसे दिख रहा है कि भैया ज़्यादा आ रहा है क्योंकि पाँच लाख बावन, लेकिन अल्टीमेटली प्रेजेंट वैल्यू के हिसाब से ये निकला। हमारा ये इनफ्लो है। क्या लास्ट में कुछ बेच के पैसा मिला? अगर लास्ट साल में कुछ बेच के पैसा मिलता तो वो भी इसके अंदर ऐड होके फिर टोटल इनफ्लो हमें पता चल पाता। मैं बात करूं टर्मिनल का आउटफ्लो, मैं बात करूं टर्मिनल का आउटफ्लो सर, तो यहां आएगा टर्मिनल, सर टर्मिनल आउटफ्लो जो आएगा ना वो आएगा मशीनरी पांच लाख रुपए का खरीदा और वर्किंग कैपिटल नहीं जो कि मैं इसमें ऐड करूं, पुरानी मशीनरी का कोई रिप्लेसमेंट है नहीं जो कि एक्सचेंज में आएगा, आउटफ्लो यही रह गया। टर्मिनल इनफ्लो की बात करूं तो इनफ्लो हमारा कुछ भी नहीं होगा, जीरो, ठीक है ना। तो सर नेट प्रेजेंट वैल्यू हमने फॉर्मूला पहले ही लिख लिया था, नेट प्रेजेंट वैल्यू का क्या होता है उसी को आगे डिस्क्राइब करते हैं। NPV is equal to PV of present value of cash inflow minus present value of cash outflow, यही हो गया कैश आउटफ्लो। एग्जाम में थ्री डिजिट बिल्कुल वैलिड है सर, तीन डिजिट आप लेंगे वैलिड है। अभी सभी का मैं कमेंट का जवाब दूंगा। तो इनफ्लो जो आया ना वो आया तीन लाख छब्बीस हजार आठ सौ पंद्रह, three lakh twenty six thousand eight fifteen minus five lakh, तो आंसर आ गया नेगेटिव में one seven three one eight five negative में। इसका मतलब sir machinery should be rejected. क्या कर देंगे इसको? रिजेक्ट हो जाएगा मशीनरी। क्वेश्चन में कहीं नहीं बोला था नेट प्रेजेंट वैल्यू निकाल, क्वेश्चन इसी तरीके से एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है पंद्रह नंबर का।
तभी तो आप सारा ये प्रेजेंटेशन टेबलर वगैरह बना पाओगे आप। अगर क्वेश्चन ही समझ में ना आए आपको तो बड़ी परेशानी होगी। कुछ बच्चे कह सकते हैं sir one five two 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 five year क्यों लिया आपने, थर्ड का अलग निकालो फोर्थ का, तो जब आप अलग अलग निकालोगे तो आएगा यही आंसर, यही रहेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, अब आंसर मेरा ये जो आ रहा है ना, हमारा कंक्लूजन आ गया it should be rejected, machinery should be rejected. किसी का आ सकता है एक लाख चौहत्तर हजार, किसी का आ सकता है एक लाख बहत्तर हजार नौ सौ, किसी का आ सकता है एक लाख चौहत्तर हजार पाँच सौ। डिपेंड रहेगा, थाउजेंड वेरिएशन रहेगा और वो वेरिएशन के डिसीजन पे इंपैक्ट नहीं डाल सकता, क्योंकि मान लो दो हजार भी ऊपर नीचे हो गया, डिसीजन क्या बदलेगा हमारा। और वो सिर्फ चेंज क्यों होता है, क्योंकि वो या तो आपने राउंड फिगर किया हो या आपने कैलकुलेटर पे पूरे डिजिट लिए हो, अदरवाइज नहीं आता। बच्चे कह रहे हैं वॉइस प्रॉब्लम हो रही है, बताइए अब डाउट जिस जिसका है टाइप करके मैं देख लेता हूं। Sir only two lecture recording available. Harshit आप टू लेक्चर नहीं, आप कंटेंट में जाइए, सारा मिलेगा आपको। लाइव में तो टू नहीं होगा, हाँ तो दो ही तो अवेलेबल होगा, तीसरी तो क्लास है ये, थर्ड क्लास ही है ये। वर्किंग कैपिटल वाला दिया हो स्क्रैप में तो क्या होगा, लास्ट क्लास में डिस्कशन किया था। कुछ बच्चों के पिछले ही क्वेश्चन घूम फिर के आ रहे हैं, तो कुछ बच्चे कह रहे हैं सर वर्किंग कैपिटल दिया हो तो क्या होगा। कहाँ गए अभी वर्किंग कैपिटल? अगर आपका वर्किंग कैपिटल गिवन हो ना तो इस तरीके से करेंगे। देखिए पिछली क्लास में करवाया था वर्किंग कैपिटल ऐड, और बच्चों कि सर लास्ट वाले में इनफ्लो वाले में होगा तो क्या होगा, सर इनफ्लो तो है हमारा ये लास्ट में चालीस हजार, तो हमारा जो इनफ्लो टोटल है ना यहाँ पे, हालांकि क्वेश्चन में देखा जाए तो हमने इनफ्लो जो लिया हुआ है वो लिया हुआ है सिर्फ तीन छब्बीस। मान लेते हैं कि ये मशीनरी बेचने के बाद पचास हजार और मिलता, और पचास हजार का प्रेजेंट वैल्यू मैं यहाँ ऐड करता और फिर टोटल इनफ्लो को यहाँ कंसीडर करता। समझे बात आप? मैनेजमेंट अकाउंटिंग की रेगुलर क्लासेस डाल रहा हूं, आप एक बार चेक करिए, आज भी डल गई है क्लास। कल किसी स्टूडेंट का फोन आया था तो मैंने कहा भाई मैं रिकॉर्डिंग कर करके तो एटलीस्ट डाल दूं, तो तीसरी क्लास, चौथी क्लास डल चुकी है, चौथी या पांचवी क्लास डल चुकी है। कल फिर सुबह नौ बजे क्लास होगा।
मानसिक गोयल रिकॉल कर दो सर आपने एफएम की बुक। यस अवेलेबल है, जिसको नहीं अवेलेबल मैं कांटेक्ट नंबर दे दूंगा उनका, आप मुझे WHATS APP करिए या चैट में मैं उन टी जो करते हैं प्रोवाइड उनका फ़ोन नंबर ही डाल दूंगा। सर पाँच लाख कैसे आया एनपीवी? भाई अक्षय, ये जो पाँच लाख है ये किताब में गिवन है, मैंने नहीं निकाला, आप देखिए आपको बुक में गिवन है ये। हाँ रिकॉर्डेड मैं डाल रहा हूँ, वैसे मैं लाइव भी कर दूंगा, जो बच्चे ज्वाइन होंगे नाइन ओ क्लॉक हो जाएंगे।